MTTV इंडिया को दो वर्ष पूर्ण हो चुके हैं और आज इमका दूसरा इस चैनल का जनम दिवस है उस पर पूरे न्यूज चैनल, न्यूज चैनल की पूरी टीम, तमाम रिपोर्टर्स, तमाम उसके वीडियोग्राफर, तमाम उसके संचालकों को मेरी ओर से हारदिक शुपक पूरी की और आज इनके सफलतम दो वर्ष पूरे हो रहे हैं, इसके उपर मैं समस्त MTTV इंडिया न्यूज परिवार को बढ़ाई शुपकामनाई प्रशित करता हूं अब भविश में इसी तरह से अजमे शेयर के विकास संबंदित जितने मुद्दे हैं, जिस तरह से आप उठाते हैं और उन पर जो क्रिया होती है, उसके लिए मैं आप सभी को बढ़ाई देता हूं, आपकी पूरी एंटाइर टीम को बढ़ाई देता हूं पब्लिक के सराकारों से जुड़कर जनता की समस्याओं को उठाते वे और उनका समाधान कराते वे प्रशाशन और जन प्रतिनितियों को ध्यान आकरशित करते हैं, पब्लिक की समस्याओं को लेकर के, मैं ये चैनल इसी तरह से काम करता रहे और उत्रोतर प्रगती करें दो वर्शों में, लोगों के आम जनके मुद्दे उठाकर उनको काफी रहत प्रदान की है, और कामना करता हूं कि आगे वो और इस तरीके के जो लोगों से जुड़े वे मुद्दे हैं, उनको उठाएंगे और उनको उनके आवाज को बुलंद करेंगे, ऐसी मेरी आशा है अजमेर शेरजिला कॉंग्रेस कमेटी की और से बहुत बहुत वजाई शुब कामना है और इनके मंगल में जीवन की कामना करते हैं कि इनका चैनल आगे बड़े और काफी निख्ट पक्षता से और काफी समाजों को, सब वर्गों को, सारी राजनितिक पार्टियों को ये कुछ बदलाव ला सकता है, जरूरत है नया सीखने की, नया कुछ करने की और नया लोगों की सोच बदलने की, मैं MTTV को बढ़ाई दूँगा कि उन्होंने पिछले दो साल में अजमेर शेर, ना केवल अजमेर शेर बड़की राजस्तान में एक अपनी जगे बजनाई है, प पिछले दो वर्ष में MTTV इंडिया ने अजमेर में अपनी अलग पहचान बनाई है, चाए वो क्राइम से जूड़ी खबर हो, राजनीती से जूड़ी खबर हो, चाए सांस्कृति किसी भी मामले पर एक अलग अपनी इन्होंने पकड़ करिये, कोई भी खबर, चाए छोटी इन्टीविटी हो, उसको कम से कम एक पार्दिश सता पूर्ण वक्त दिखाने का जो कारे कर रहे हैं, MTTV इंडिया अजमेर में वही रोल प्ले कर रहा है, जो नेशनल लेविल पर हमारे आस्ता को जई पबलिक भारत कर रहा है, MTTV इंडिया जो अजमेर का लोकल चनल हो, उसक अपने इस पर्ष्ट पूर्वग पार्दिश सता पूर्ण वक्त दिखाया है, उसके लिए मैं आपको भादा ही देना चाहता हूँ, और मेरे आपके लिए शुब कामना है कि आप आगे भी ऐसी काम करें और अपना और शेहर का दोनों को नाम रोशन करें क्योंकि जिस प्रकार से कहा जाता है कि मीडिया लोगतंतर का चोटा स्थम्भ है उसी स्थम्भ को इस चैनल दुवारा कायम रखा गया, आम जन्न के समच्छाओं को पर्षाशन तक पहुँचाया गया, और पर्षाशन के माध्यम से आम जन्न के समच्छाओं को दूर किया क्योंकि आप लोग बड़ी इमानदारी से और निस्था से अपनी विचार जो है अपने चैनल की थूरू ब्यक्त कर रहे हैं और सबी लोग इसे बहुत खुश है कि अजमेर में भी पत्रकारिता की शेतर में जो आप एक भाहतरीन काम कर रहे हैं प्रकार से मीडिया को लोग तंत्र का चौथा स्थम का जाता है एम्टी टीवी इंडिया ने अपनी जिम्मेदारी को बखुबी समझते हुए और निभाते हुए इन दो वर्षों में अजमेर के मीडिया जगत में एक अपनी अलग पहचान बनाई है आज की युग बतेखा आप देखें मेडियर स्धें जो हरएक एंसान की है हरक ट्रासपरेंशी है वो मीरिया ही दिखाते है और south CV इंडिया जो भी है उसको डो शॉल हो चुके हैं उसकी में हार दिक बाशा करता हूं मैं बदाए देता हूं सुषिलपाल जी को आप पूरी टीम को जो दो साल बहुत अच्छे निकाले और हर एक खबर को जर्जंदक परचाया उन्हें निश्पक्ष पत्रकाजिता का परमान दिया है उन्हों की सोशल मीडिया पर चाहे यूटूब पर देख लिए चाहे फेसुक पर देख लिए ट्यूटर पर हर चीज पर उनकी जो खबर है बिलकुत सत्य खबर आती है और मैं खुद भी एक उनकी मतलब जो सुषिल प पर पेश करते हैं कि इस चैनल के संपादक सुषिल पाल पूरी मेहनत के साथ निश्टा के साथ शेयर के लोगों को और राजिस्तान और देश भर के लोगों को सूचनाय प्रेशित करते रहेंगे इसमें कोई दो रह आये नहीं कि आने वाला समय सोशल मीडिया का है और सोश ही है और लोग जो है वो देखना पसंद करते हैं जिस तरह से एंटी टीवी अजमेर शहर के और रायस्तान के जो मुद्दे जनहित के जो मुद्दे उठा रही है जिसमें हर वर्ग को जो बेनिफिट फायदे मिल रहे हैं उसके लिए मैं आपको साधुवाद देना चाहूंग है उनने बहुत अच्छे कारे जो शहर के लिए अच्छे जनित के जो मुद्दे उठा रहे हैं उपर सुशील पाल जी जो संपादक हैं एंटी टीवी के उनको और उनकी पूरी टीम को मैं हारदिक बदाई और शुबकामना देना चाहूंग कि लोक तंत्र के अंदर जो प् हवेसं जो हकीकत में ग्राउंड वर्क कर रहा है जो हकीकत में रिकार अजमेर की ऑश्मेर डिस्टिक की और आघ मिन शुबकामना है नहीं कि पूरा श्रूर है पूरा कि समाज स сок उतिक नहों करते हैं हम दो साल से जुड़े हैं और इनकी न्यूज हमको एनिटाइम और हर वक्त हमको मिलती है और डिजिटल मेडिया पर जो एक्टीव हैं उसके लिए हम हार्दिक शुपकामना है देते हैं और सारी न्यूस टाइम या छोटी ख़बर हो या बड़ी ख़बर हो और हमने न्यूज को कभी फोन भी किया है न्यूज वाले को तो एनिटाइम हमारे पास प्लब रहते हैं और उस न्यूज को एनिटाइम दिखाते हैं और वाड नंबर दो की तरफ से मेरे सारे भाईयों की तरफ से आपको हर दिक शुपकामना है एमटी टीवी इंडिया पर जो सटीक जानकारी अज में शैर के हित में दिखाई जाती है और सरप्रथम तेज गती से जो समाचार जो है ततकाल गटना के तोरेत बाद दिखाया जाता है उसके निश्पक्षता और जनता के बीच में जो पेट है वो एक उधारन है जिससे आ विबन शित्रों में विबन मुद्दों में और विबन जन उपयोगी और जोलंद मुद्दों में बिना किसी दबाओ के एमटी टीवी के पतरकारों ने और परिवार ने जो मुद्दे उठाए निश्रत तोर से शहर इसका आभारी रहेगा या आप रादिक तत्त्तों के ज मैं चाहता हूँ कि आप बेने भाए एंटी टीवी के दश्रकों को मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ क्योंकि पिछले दो वर्ष सफलता पूरू की हैं आगा में इनका भाविश्य सुकत रहे और इसी तरह से ये शहर का हिद जनता का हिद राष्ट का हिद में अपनी सहवागी तक निभाते रहें ऐसी में शुपकाम नहीं और बधाई प्रेशित करता हूं जैहिंत जैवारत कई ऐसे साम देश देने का काम किया यह जो एंटी टीवी इंडिया की पत्रकारिता है इसके लिए मैं सबसे पहले सुशील पाल मुखिया हैं उनको हर दिक बदाई देना चाहूंगा एंटी टीवी इंडिया को दो वर्स पूर्ण होने पर सबसे पहले तो बहुत-बहुत शुपकाम नहीं इनके समवाद आता भी हर जगे चोटी से बड़ी खबर तक हर को कवरेज करते हैं और हमारी यही शुपकाम नहीं आने वाले समय में एक अच्छी तरीके से समाज का च आता है कि जो कोई एक मीडिया किसे रिलेटेड अपन कहते हैं चोटा स्थम में जो उस स्थम का कारिय कर रहा है वह एंटीटी नीया को तहे दिल से हार्दिक भजाही देना चाहूं घुड़ी तरकी सबसे पहले तो आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद आपका चैनल इसी तरह से फलता फूलता और मेरी तरफ से सबी तीवी चैनल वालों को बहुत बहुत शूप कामना है जो राजस्तान बर में डिजिटल इंडिया जो आज हर व्यक्ति अकभार के बाद एक मूबाइल के हाथ में मूबाइल से ही सारी खबरों को अच्छे से देख पाता है तो अजमेर नी राजस्तान बर में जो एंटी टीवी इंडिया ने दो वर्षों में इतना अच्छा माहूल तियार किया है और एक पारदर्शीता दिखाई एक खबर को जो खबर के अनते तेह तल तक जाकर जो खबर की वास्विक्ता है उससे परिचित करा है सथी जो चीज है सथी को पब्लिक को घ्यान करा है दू निस्ष्ट चृ टीवी की संपादक सुसील पाल जी उनकी संपूर्ण पूरी टीम को मैं सादुवाद दूँगा धन्यवाद दूँगा कि भविश्य में भी वो इसी प्रकार जो खबर है उसको अंते तक तक जाकर और आप व्यक्ति को दिखाए निश्चित रूप से मैं MTTV इंडिया के उजवल भविश्य की कामना करता हूँ MTTV इंडिया को सवलतम दोवर्ष पूरे होने पे मैं अपनी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई प्रेशित करता हूँ मैं यह भी कहना चाहता हूँ कि जिस तरह से चाहे वो सामाजिक मुद्दे हो चाहे राश्य संबंदित मुद्दे हो चाहे जनित के मुद्दे हों कोई सी भी तरह का मुद्दा होता है MTTV इंडिया की टीम पूरी टीम ही सभी मुद्दों को लेके सब परतम खड़ी रहती है और उसको अच्छे से समाज के सामने प्रेशित करती है उपलब कराती है तो इसके लिए मैं पुने MTTV इंडिया की सु पूरे प्रदेश में इसका फैलाओ जल्द से जल्दो इसी को लेके वापस में एक बार बदाई देना चाहता हूं तरुन अगरवाल पत्रकारिता को पुनाय जिवीत कर रहे हैं और अपनी इसको बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट करते हैं और इमानदारी से अपनी जो भी न्यूज होती है उसको जो है सब भी लोगों तक पहुंचाते हैं तो एक बार फिर से आपको बहुत बहुत शुबकामनाय मेरी अब लोग शुशल मीडिया के विभीन्नेट फ्लेट फारमों के जरिए सूचणाय प्रप्त करते हैं समाचार प्रप्त करते हैं बहुत सारी जानकारी प्राप्त करते हैं उसमें बहुत सारा है लोग लगे वे हैं उसमें मैं उम्मीद करता हूँ कि पिछले दो वर्ष में जिस तरीके से इस चैनल ने अपनी पहचान बनाई है आगे भविश में भी इस तरह के प्रयास उनके जारी रहेंगे और लोगों तक शूचनाओं का जो प्रदान करने का तरीका है वो इसी प्रकार लोगों तक जारी रहेग और इसके साथ ही मैं सभी हमारे पत्रकार साथ ही जो इस चैनल चे जुड़ेवे हैं उनको भी अपनी शुपकामना देता हूँ MTTV को आज दो वर्ष पूर्ण होने पर एक हार्दिक शुपकामना और आशा करूंगा जिस तरह सफलतम दो साल पूर्ण की हैं उसी तरह आगामी आने वाले वर्ष दिन पर दिन उनके और भी अच्छे और आगे बढ़ने वाले सरानी कदम उठाते रहें और आप से और MTTV की टीम से मैं आशा और उमीद करता हूँ कि आप इसी तरह से आगे भी जन मानस के बलाई के लिए जो भी मुद्धे हैं आप उन सब को उठाते रहेंगे और नएने युवाओ को आप रोजगार देखे और उनको भी ट्रेनिंग देंगे इस फिल्ड में किस तरह से काम के जना चाहिए और आपकी टीम को पुने सफलता की बहुत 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 शुपकामना देना चाहूँगा वो बड़े ही रोचक हैं समाज को एक नई दिशा मिली है शीखने को भी मिलता है आपकी न्यूस से न्यूस के माध्यम से तो मैं आप सभी को शुपकामना प्रेक्षित करूँगा और बहुत-बहुत हर्दिक आभार और धन्यवाद यहां के कैमरामेन जो हैं वो भी बड़ प्रभावी हैं हर न्यूस को ऐसे कवर करने पहुच जाते हैं जैसे वो विशेवास्तों में जनता के पास पहुचाना ज़रूरी है और ऐसी ही उत्षुकता जब टीम में रहेगी तो निश्चेती पत्रकारिता एक नए आयाम को छुएगी आप सभी को हर्दिक शुपकामन करणी प्रत बेगी न हरेगी तो कि विशेभास्तों में aoुपकामने जनता लिचार ग्याम में जनता है में जातना हैं झाल था कर मुछता है